दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आदित्य बिरला सहित छह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ICICI Lombard insurance limited. इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 1274 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Nippon life India AMC limited. इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 332 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एवेंटल लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 234 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो स्टॉक बोनस एंड साथ ही साथ में क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एडवांस लाइफस्टाइल लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 113 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में आपका जो एक स्टॉक है वो दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या फिर आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस स्टॉक बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो तो फिलहाल अभी अपकमिंग में है, बट कंपनी की तरफ से जैसी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को लेके मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस अगर आप चेक करेंगे तो 1867 रुपीस के ऊपर में चल रहा है और श्रीराम फाइनेंस की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली येस सिक्योरिटीज करके काफी जाना माना ब्रोकरेज हाउस है एंड येस सिक्योरिटीज ने जो है श्रीराम फाइनेंस के स्टॉक के ऊपर में एक बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो 2300 रुपीस का दिया है। तो लगभग 1867 रुपीस से लेकर के 2300 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे येस सिक्योरिटीज श्रीराम फाइनेंस के स्टॉक के अंदर में एक्सपेक्ट करके चल रहा है। तो आपको जरूर से श्रीराम फाइनेंस के स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लेना चाहिए। आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है आदित्य बिरला कैपिटल। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 176 रुपीस के ऊपर में चल रहा है और आदित्य बिरला कैपिटल की तरफ से भी एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली जेफरीज करके काफी जाना माना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है एंड जेफरीज ने जो है यहाँ पे काफी ज्यादा बुलिशनेस दिखाई है आदित्य बिरला कैपिटल के स्टॉक के ऊपर में और इस साथ ही साथ में एक बाइंग रिकमेंडेशन भी शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है आदित्य बिरला कैपिटल के स्टॉक को वो टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीस का दिया है। तो लगभग 176 रुपीस से लेकर के 215 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे जेफरीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है आदित्य बिरला कैपिटल के स्टॉक के अंदर में। तो आपको इन दोनों ही स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लेना चाहिए, because इतने बड़े ब्रोकरेज हाउसेज अगर किसी भी स्टॉक के ऊपर में बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करते हैं तो उन स्टॉक्स के अराउंड डेफिनेटली एक पॉजिटिविटी हमें बनती हुई देखने को मिल जाती है। तो जरूर से इन दोनों स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही छह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.